जी हाँ दोस्तों, बैंकों में हड़ताल होने जा रही है। Bank हड़ताल में कितने दिन Bank बंद रहेंगे, बहुत ही बड़ी बिग Breaking News आ रही है। इसके अलावा दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के पेपर लीक को लेकर भी एक खबर है और साथ ही किसानों के दो दो लाख रुपए तक कर्ज माफी की जाएगी और इसको लेकर भी सरकार की तरफ से अपडेट है। प्याज सस्ता होने को लेकर भी एक बड़ी खबर है और साथ ही अगर आपकी भी उम्र अट्ठारह साल से ऊपर है तो मोदी सरकार की इस स्कीम के तहत हर महीने घर बैठे पांच हजार रुपए तक कमा सकते हो, वो भी आपके Bank खाते में मिलेंगे। तो आइए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से DLS news के ऊपर। ऐसे ही महत्वपूर्ण और काम की खबरों के साथ में आज के मुख्य समाचार और Today Breaking News का एक नया और फ्रेश वीडियो आपके लिए आ चुका है। बहुत ही महत्वपूर्ण खबरें हैं, ध्यान से इस वीडियो को एकदम पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला अपडेट आप देख पा रहे होंगे, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना पर सरकार ने एक बड़ा बयान दिया है। आम लोगों को इससे बड़ी राहत मिली है। पता क्या, दरअसल आपको पता होगा हाल ही में कुछ दिनों से ये न्यूज अपडेट चल रहा है कि सरकार अप्रैल 2020 से ही पूरे देश में one nation one ration card योजना लागू करने जा रही है। ये तो आपको मैंने पहले ही बता दिया था, राइट। लेकिन यहाँ पर नया अपडेट यह है दोस्तों की 2020 में जो ये नई योजना लागू होगी ना, उसके तहत आपको नया राशन कार्ड लेने की कोई जरूरत नहीं होगी। सबसे अच्छी बात यह है, यानी कि आपका पुराना वाला राशन कार्ड बंद नहीं होगा। जो आपका पुराना चाहे बीपीएल का राशन कार्ड है तो वही बीपीएल का रहेगा और नॉर्मल राशन कार्ड है तो नॉर्मली रहेगा, आपको बदलाने की कोई जरूरत नहीं होगी, ठीक है। चलिए अगला अपडेट है, सरकार ने पीएफ के नियमों में बदलाव किया और अब बच्चे की पढ़ाई के लिए भी पंद्रह साल से पहले निकाल सकेंगे राशि। कुछ महत्वपूर्ण बातें, पीपीएफ खाता अगर आपने भी खुलवाया हुआ है ना, प्रोविडेंट फंड वाला, तो जान लीजिए इसके तहत एक नया नियम बन चुका है और अब खाता धारक बच्चे की पढ़ाई के लिए भी पंद्रह साल से पहले राशि निकाल पाएंगे। यानी कि ऐसा फिक्स नहीं रहेगा अब कि पीएफ में अगर आपका पैसा जमा तो पंद्रह साल से पहले उसे नहीं निकाल पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अगला अपडेट है, खुशखबरी बढ़ सकती है मनरेगा के तहत मजदूरी, केंद्र सरकार लेने जा रही है बड़ा फैसला। जी हाँ, दरअसल दोस्तों इस तरह की मीडिया रिपोर्ट आ रही है कि सरकार जो है वो नया बजट जो आएगा ना दो हजार बीस इक्कीस का, उसमें मनरेगा मजदूरों के तहत ये बजट बढ़ाकर सत्तर हजार करोड़ रुपए कर सकती है, जो कि पिछले साल साठ हजार करोड़ ही था। तो दस हजार करोड़ अगर एक्स्ट्रा रहता है तो जाहिर सी बात है इससे मनरेगा मजदूरी जरूर बढ़ सकती है। अब देखते हैं ऑफिशियली बजट को लेकर जो भी अपडेट आएंगे हम आपको DLS news के ऊपर जरूर बताते रहेंगे। फिलहाल अगला अपडेट आ रहा है, Bank खाता खोलने के लिए धर्म बताने की नहीं होगी जरूरत है, वित्त मंत्रालय के सचिव ने यह बयान दिया। जी हाँ दोस्तों, कई सारे असामाजिक तत्व जो है ना वो सोशल मीडिया पर हर कुछ ही हर कभी अफवाहें फैला देते हैं, जिसे कहते हैं ना गप मारना। तो इस तरह की गप्पे आपको आजकल हो सकता है सोशल मीडिया के ऊपर देखने भी मिली हो कि Bank खाता खुलवाने के लिए अब आपको धर्म बताना पड़ेगा। ये कुछ असामाजिक तत्व होते हैं हमारे देश में, वही ऐसा काम करते हैं। तो ऐसे में दोस्तों वित्त मंत्रालय के सचिव राजीव कुमार ने बताया ट्वीट करके कि Bank खाता खोलने के लिए आपको किसी भी तरह का धर्म बताने की कोई जरूरत नहीं है, या केवाईसी वगैरह करवाने के लिए किसी भी तरीके से आपको अपना रिलीजन बताने की कोई भी जरूरत नहीं है। ये सिर्फ अफवाहें हैं और इन अफवाहों पर विश्वास ना करें प्लीज, है ना। अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, सरकार ने वाराणसी से शुरू की नई योजना, भारत से दुबई भेजी जा रही है सब्जियां। जी हाँ दोस्तों, देश में पहली बार जल मार्ग से उत्तर प्रदेश के वाराणसी से दुबई ताजी सब्जियां भेजी जा रही हैं और इससे एटलीस्ट देश को तो कमाई होगी, सरकार को कमाई होगी, देश का विकास होगा, ये नया कारोबार है इंडिया का। और अगला अपडेट है, किसानों का दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ़ करेगी महाराष्ट्र सरकार। जी हाँ दोस्तों, महाराष्ट्र की शिवसेना, राष्ट्रवादी congress पार्टी और congress के गठबंधन वाली सरकार ने अपने न्यूनतम साझा कार्यक्रम सीएमपी के तहत किसानों की कर्ज माफ़ी का ऐलान कर दिया। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने शनिवार को महाराष्ट्र विधानसभा में किसानों की कर्ज माफ़ी का ऐलान किया और महाराष्ट्र के सीएम का कहना है कि किसानों का दो दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ़ किया जाएगा और ये राशि सीधे बैंकों में भेजी जाएगी। उन्होंने बताया कि इस कर्ज माफ़ी का लाभ तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक बकाया लोन पर मिलेगा और ये स्कीम मार्च से लागू होगी, मार्च 2020 से, है ना? अब देखते हैं दोस्तों, ये सरकारें वाकई में अपना वादा निभा पाती है या नहीं। मार्च 2020 में ही पता चलेगा असली तो। अगला अपडेट आ रहा फ़िलहाल हरियाणा सरकार की तरफ़ से एक बड़ा फैसला है। अब हर ज़िले में खुलेंगे प्रदूषण कार्यालय और इस पर एक्शन भी जल्द ही लिया जाएगा। जी हाँ बढ़ता वायु प्रदूषण जैसे कि राजधानी दिल्ली में कई बार प्रदूषण हो जाता है, ये एक बहुत ही बड़ी चिंता का विषय बन चुका है। और हैरत की बात यह दोस्तों की हरियाणा में ऐसे कई ज़िले हैं जहाँ आज तक प्रदूषण विभाग का कोई भी कार्यालय मौजूद नहीं है और इसलिए हरियाणा गवर्नमेंट ने इस तरह का डिसीज़न लिया। हर ज़िले के अंदर एक प्रदूषण नियंत्रण कार्यालय खोला जाएगा जहाँ पर उन कारणों को जाना जाएगा कि आखिर इस ज़िले में प्रदूषण हो रहा तो क्यों हो रहा, इस पर कैसे रोक लगाई जा सके, वगैरह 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 ना। चलिए अगला अपडेट है, मिस्र से आएगा बारह मीट्रिक टन प्याज और अब रेट भी सौ के पार तो चल ही रहे हैं फ़िलहाल अभी भी, लेकिन दोस्तों प्याज का निर्यात करने का ऑर्डर कर चुकी है सरकार। गुरुवार को फिर से मिस्र से बारह मीट्रिक टन प्याज निर्यात करने का आदेश दिया है और ऐसे में इसको लेकर ये और भी ज़्यादा अपडेट और डिटेल जानकारी देख सकते हैं दोस्तों। कंफ्यूजन हो रहा होगा आपको, इसी न्यूज़ के ऊपर खबर लगाई गई है, हम भी आपको यहीं से बता रहे हैं। फ़िलहाल अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, दोबारा चेक कर लें अपना फेसबुक अकाउंट, आप पर हो सकती है अगली कार्रवाई। 300 आईडी ब्लॉक हो चुके हैं ऑलरेडी। दरअसल आपको पता होगा आजकल नागरिकता कानून को लेकर सरकार अलर्ट हो चुकी है और कई असामाजिक तत्व ऐसे हैं दोस्तों जो सोशल मीडिया पर Facebook, WhatsApp, Twitter account, Instagram वगैरह वगैरह इन सभी जगहों पर प्लेटफॉर्म पर क्या की अफवाहें फैलाते हैं और धर्म एक दूसरे के धर्म के प्रति ऐसी बातें लिखते हैं जिनसे कि लोगों को, पब्लिक को भड़काते हैं वो। और ऐसे ही 300 फेसबुक आईडी को ऑलरेडी ब्लॉक कर दिया और इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने की तैयारी भी हो रही है। तो प्लीज़ आपसे भी दिल से रिक्वेस्ट है कि सोशल मीडिया पर ऐसे किसी भी घटिया बातों को शेयर ना करें जिनसे कि पब्लिक के अंदर विरोध पैदा हो, हिंसा की भावनाएँ आए, इससे एटलीस्ट हमारे देश को ही नुकसान है ना। तो आप खुद भी शेयर ना करें और ऐसी चीज़ों को कभी आगे फॉरवर्ड भी ना करें। अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, जल्द ही अधिकतर बैंकों को राहत मिलेगी। SBI के चेयरमैन ने एफआईसीसीआई सम्मेलन में एक बात कही है, पता क्या कहा उन्होंने? भारतीय स्टेट Bank के चेयरमैन रजनीश कुमार ने शनिवार को कहा कि गैर निष्पादित संपत्ति यानी कि एनपीए के मामले में अधिकतर Bank मार्च 2020 तक अच्छी स्थिति में होंगे। ये जो बैंकों से ऋण लेते हैं, लोन लेते हैं और फिर चुकाते नहीं है, ऐसे हालात अब बैंकों के सुधरेंगे और फ़िलहाल बैंकों के पास ऋण बांटने के लिए नकदी की कोई कमी नहीं है, ये कहना है SBI के चेयरमैन का। अगला अपडेट है दोस्तों, तमिलनाडु के अंदर दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की छह माही परीक्षा यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा के कुछ पेपर लीक हो चुके थे और एग्ज़ाम से एक ठीक एक दिन पहले ये we go video वगैरह इन एप्लीकेशन पर इन पेपर्स को वायरल होते हुए देखा गया सोशल मीडिया पर। अब दोस्तों हालाँकि स्कूल प्रशासन का कहना है कि हमने पेपर बदल दिया और उसके बाद नया प्रश्न पत्र मिलने पर कई स्टूडेंट रोने लगे। तो कुल मिलाकर के स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को प्रश्न पत्र की सुरक्षा के लिए सख्त नियम लागू करने की ज़रूरत है। ये तो फ़िलहाल बोर्ड लेवल के एग्ज़ाम नहीं थे, लोकल ही थे, तो जैसे तैसे एडजस्ट कर लिया गया। अच्छा अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन करने के मामले में टॉप पर है ये देश, जानिए कितने नंबर पर हमारा भारत है।
जहाँ कई बार इस तरह के कॉम्पिटेटिव एग्जाम में करंट अफेयर्स के रूप में क्वेश्चन आंसर भी पूछ लिए जाते हैं। हाल ही की एक ताजा रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ कि सबसे ज्यादा दूध उत्पादन करने वाला देश जो है दोस्तों वो है भारत। उसके बाद सेकंड नंबर पर आता है यूरोपियन यूनियन, थर्ड नंबर पर अमेरिका है, फोर्थ नंबर पर पाकिस्तान है और फिफ्थ नंबर पर ब्राजील है। लेकिन टॉप नंबर वन पर जो दूध उत्पादन देश करता है वह है भारत। अठारह दशमलव इकसठ करोड़ टन दूध ईयरली सालाना यहाँ पर पैदा होता है। चलिए अगला अपडेट है, इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए डिजिटल लाइब्रेरी शुरू हो चुकी है। हम बात कर रहे हैं दोस्तों मध्य प्रदेश राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जो है वहां पर है। इस यूनिवर्सिटी प्रशासन ने स्टूडेंट के लिए लाइब्रेरी को पूरा डिजिटल रूप में बदल दिया और अब ई बुक्स को चौबीस घंटे सात दिन स्टूडेंट्स कहीं पर भी पढ़ पाएंगे अपने मोबाइल से ही, है ना। चलिए अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, PM Modi ने अगर मान ली पूर्व आर्थिक सलाहकार की बात तो हर महीने आपके Bank खाते में आएंगे पैसे। जी हाँ, दरअसल एक स्कीम चलती है दोस्तों यूबीआई, इसके बारे में अगर आपने कभी सुना हो तो पता होगा, यूनिवर्सल बेसिक इनकम। और इस स्कीम का मतलब और मकसद ये होता है कि परिवार के मुखिया को हर महीने एक फिक्स राशि सरकार देती है। हालांकि कई देशों में ऑलरेडी इस तरह की स्कीम चलती है। और अब दोस्तों आर्थिक सलाहकार जो मुख्य है अरविंद सुब्रमण्यम जी, उन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर एक बयान दिया और कहा कि सरकार अगले बजट में इस तरह का कोई प्लान बनाए जिससे कि हर एक परिवार के मुखिया को हर महीने एक निश्चित राशि Bank अकाउंट में चली जाए, जमा हो जाए। अब इस स्कीम के कई सारे ऑलरेडी साइड इफेक्ट भी हैं, कई सारे बेनिफिट्स भी हैं। अब देखते हैं गवर्नमेंट इस पर क्या डिसीजन लेती है, निर्भर करता है PM Modi वगैरह इस पर क्या निर्णय लेते हैं। हम आपको जरूर बताते रहेंगे अगले अपडेट में। फिलहाल ये अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, आठ जनवरी को राष्ट्रव्यापी हड़ताल, Bank और बीमा कर्मचारी रखेंगे काम बंद। जी हां दोस्तों, भारतीय बैंकिंग क्षेत्र के प्रमुख यूनियनों ने आठ जनवरी दो हज़ार बीस को केंद्रीय ट्रेड यूनियनों द्वारा आयोजित आम हड़ताल में भाग लेने का फैसला लिया और ये जानकारी अखिल भारतीय Bank कर्मचारी संघ के एक शीर्ष नेता ने दी है। यहाँ जारी एक बयान में ए आई बी ई ए के महासचिव सी एच वेंकटचलम ने कहा कि दस केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने आठ जनवरी को राष्ट्रव्यापी आम हड़ताल का आह्वान किया। अब ये फिलहाल तो हड़ताल का प्रोग्राम बन रहा है, अब बीच में अगर ये कैंसिल होता है आठ जनवरी से पहले या इसमें कोई मॉडिफिकेशन होता है तो हम आपको जरूर बताएंगे। अदरवाइज दोस्तों आठ के आसपास अगर आपका कोई बैंकिंग काम है आपकी शेड्यूल में तो उसे आप एक दो दिन पहले से निपटा लें तो ज्यादा बेहतर होगा, है ना। फिलहाल अगला अपडेट आ रहा है, अगर आपकी भी उम्र अट्ठारह साल हो गई है तो मोदी सरकार की इस स्कीम से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हर महीने आपको घर बैठे पांच हजार रुपए मिलेंगे। ये स्कीम है दोस्तों अटल पेंशन योजना स्कीम ही है। इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी कई प्लान बता चुका हूँ और ये स्कीम सिंपली ऐसे है कि इसमें कोई भी अट्ठारह साल से ऊपर का आदमी जुड़ सकता है, ठीक है। और इसमें सिस्टम ये रहता है दोस्तों कि पांच हजार रुपए महीने का या साठ हजार रुपए सालाना पेंशन पाने का अकाउंट अगर आप खुलवाते हैं इसमें तो आपको हर महीने दो सौ दस रुपए जमा करवाना पड़ता है अट्ठारह साल की उम्र से, ठीक है। साल भर के लिहाज से पच्चीस सौ बीस रुपए जमा होता है और आपको दो सौ दस रुपए मंथली निवेश साठ साल तक की उम्र में करना पड़ता है। और साठ की उम्र के बाद आप जितने भी साल जियोगे सरकार आपको हर महीने खाते में पांच हजार रुपए देती रहेगी। इस तरह का सिंपल इसका प्लान है। अब दोस्तों आपका किसी भी Bank में खाता है तो आप उस Bank की ब्रांच में जाकर के अटल पेंशन योजना का फॉर्म भर सकते हैं और इससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला अपडेट आ रहा है, कृषि मंत्रालय के बेम्बू मिशन के लिए लोगो डिजाइन करके आप दस हजार रुपए जीत सकते हैं और इसके भी लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर दो हजार मैंने आपको बीच में भी एक बार बताया था इसके बारे में, लेकिन आप में से बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि यार dls bhai वो लोगो डिजाइन क्या कंपटीशन है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये एक इस तरह का कंपटीशन है कि ministry of agriculture and farmers welfare द्वारा नेशनल बैम्बू मिशन के लिए लोगो डिजाइन कंपटीशन प्रतियोगिता निकाली गई है और प्रतियोगिता में प्रतिभागियों को अपना डिजाइन किया हुआ लोगो विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड करना होगा। माई जीओवी के ऊपर आपको ये देखने को मिल जाएगा और दस हजार रुपए इनाम के मिलेंगे अगर आपका लोगो सेलेक्ट किया जाता है तो। लोगो का मतलब तो समझ गए सिंपली, जिसे भारतीय स्टेट Bank का वो लोगो होता है, हर एक कंपनी हर एक ब्रांड का एक लोगो होता है ना, पहचान चिन्ह, वैसा आपको डिजाइन करना सरकार के इस बेम्बो नेशनल बेम्बो मिशन के लिए, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक अगर आप भी इस कंपटीशन में हिस्सा लेते हैं तो। फिलहाल अपन आगे बढ़ते हैं, अगले अपडेट में बात करें दोस्तों आज के सराफा बाजार में सोने चांदी के रेट की, तो आप देख पा रहे होंगे कि सोने की कीमत में गिरावट देखने को मिली है और 10 ग्राम सोने की रेट एक सौ अट्ठारह रुपए टूट कर सैंतीस नौ सौ इक्यानवे प्रति दस ग्राम चली गई और चांदी में एक सौ आठ रुपए की तेजी देखी गई और इसके बाद चांदी का रेट चौवालीस नौ सौ चार प्रति किलोग्राम चल रहा है, ठीक है। अगला अपडेट है पेट्रोल डीजल को लेकर। राजधानी दिल्ली में तीस पैसे महंगा हुआ पेट्रोल, एकदम से बहुत महंगा हुआ है। और अब बेसिकली दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में पेट्रोल और डीजल के रेट लिस्ट क्या चल रही है, ये स्क्रीन पर आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। चलिए अगला अपडेट मौसम समाचार को लेकर निकल कर आ रहा है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश समेत इन राज्यों में काफी ठंड बढ़ सकती है। अगले दो दिन मौसम का हाल कैसा रहेगा? तो दोस्तों आईएमडी के अनुसार मौसम के पूर्वानुमान की बात करें तो नेक्स्ट चौबीस घंटों के दौरान लक्षद्वीप, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक के तटीय भाग और इसके अलावा गोवा, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, पूर्वी गुजरात, पश्चिम मध्य प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है, गरज के साथ बारिश होने की संभावना है, ठीक है। और इसके अलावा कोहरा किन किन राज्यों में छाया रह सकता है? तो पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तर मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर झारखंड और हिमालयी पश्चिम बंगाल के अधिकांश हिस्सों में घना कोहरा छाया रहने की संभावना भी जताई जा रही है नेक्स्ट 24 आवर्स के लिए, ठीक है। और आप देख सकते हैं कोहरे के कारण 17 से ज्यादा ट्रेनें और छियालीस फ्लाइट्स भी रद्द रही है। इसकी पूरी लिस्ट चेक कर सकते हैं आप। दिल्ली, चंडीगढ़ में भी घना कोहरा छाए रहने की, चेन्नई और मुंबई में बारिश की चेतावनी भी आ रही है। और इसके अलावा दोस्तों अगले अपडेट में बात करें अपन नागरिकता संशोधन बिल को लेकर, हरिद्वार शहर में भी धारा एक लागू हो चुकी है, पुलिस और खुफिया तंत्र सतर्क हो चुके हैं। और एक अपडेट देख सकते हैं, यूपी के अंदर हिंसा फिर से भड़क रही है। कानपुर बवाल में बारह लोगों के घायल होने की और अब तक सोलह के जान जाने की खबर भी सामने आ रही है। चलिए अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, हर चौथा भारतीय शराब पीने के बाद करता है हाथापाई, देसी है पहली पसंद। हालात देखिए दोस्तों हमारे भारत के, हिंदुस्तान के देश के, बहुत दुख होता है जब ऐसी खबरें मैं देखता हूं ना। तो आज दोस्तों हिंदुस्तान में एक हाल ही के ताजा सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ है कि शराब पीने वाले लोगों की औसत आयु है अट्ठारह से उनचास साल के बीच में, और जो पीने के बाद हंगामा करते हैं और हर एक पांचवा आदमी रात में नहीं बल्कि दिन में हंगामा करता है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है। शराब पीने वालों में सत्ताईस प्रतिशत पुरुष और एक दशमलव सात प्रतिशत महिलाएं शामिल हैं। ये आंकड़े वाकई में दोस्तों दिल को कहीं ना कहीं बहुत ठेस पहुंचाते हैं हमें। हमें एक सशक्त और सुदृढ़ भारत का निर्माण करना। तो प्लीज मैं आगे क्या कहना चाह रहा हूं उसे आप समझ गए होंगे। शराब पीकर हंगामा ना करें और इन गलत चीजों का सेवन ना करें। आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए यही चीज सही है, क्योंकि बहुत सारे डिसीजंस ऐसे होते हैं दोस्तों जब समय निकल चुका होता है उसके बाद उन्हें लेने का कोई मतलब भी नहीं होता। इसलिए प्लीज चलिए अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, गाड़ी चलाने के नियमों को लेकर एक बड़ी खबर देख पा रहे होंगे। शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों पर पंजाब सरकार और उल्टी मेहरबान हुई है, कानून में बदलाव किया। पंजाब सरकार ने शुक्रवार से मोटर व्हीकल एक्ट 2019 तो लागू कर दिया। हालांकि पंजाब सरकार ने शराब पीकर वाहन चलाने वालों पर होने वाली दंडात्मक कार्रवाई वाला सेक्शन हटा दिया। इसके बदले में कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार ने एक नया सेक्शन ऐड किया और इसके तहत मानसिक या शारीरिक रूप से अक्षम स्थिति में वाहन ड्राइव करने पर एक हजार रुपए का जुर्माने का प्रावधान है। तो कहीं ना कहीं ये आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या ये सही है या गलत है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताना, मैं जानना चाहूंगा। और इसके अंदर हालांकि शराब पीकर गाड़ी चलाते हुए दूसरी बार पकड़े जाते हैं तो दो साल की जेल या पंद्रह हजार रुपए जुर्माना का प्रावधान भी है केंद्र सरकार द्वारा जो ये नया मोटर व्हीकल एक्ट लागू किया इसके अकॉर्डिंग। अच्छा, अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, ड्राइवरलेस कारों पर नितिन गडकरी का बड़ा बयान सामने आ रहा है और उन्होंने कहा कि जब तक परिवहन मंत्री मैं हूं तब तक तो भूल जाएं। पता नहीं इनकी थिंकिंग क्या दोस्तों, इनका कहना यह भी है कि कहीं ना कहीं ड्राइवर की जॉब भी इससे इफेक्ट होगी। और हमारे भारत के जो केंद्रीय मंत्री है नितिन गडकरी, परिवहन मंत्री, इनका कहना है कि मैं हूं तब तक भारत में ड्राइवरलेस कारों को बढ़ावा नहीं मिलेगा। आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। अगला अपडेट आ रहा है, मोदी सरकार का टैक्स नहीं भरने वालों पर शिकंजा, इनकम अगर आप छुपाते हैं तो बड़ी कार्रवाई होगी। जहां वित्त मंत्रालय उन टैक्स पेयर्स पर शिकंजा कसने की तैयारी कर रहा है जो कि जीएसटी रिफंड पर ज्यादा क्लेम करते हैं लेकिन इनकम टैक्स रिटर्न कमाई में कम दिखाते हैं। तो ऐसे लोग सावधान हो जाइएगा। अब आपको थोड़ा बहुत तो जेन्युइन टैक्स भरना ही पड़ेगा, थोड़ा बहुत क्या पूरा जेन्युइन भरना पड़ेगा ना। अगला अपडेट है दोस्तों, गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई वापस बन चुके हैं, आपको पता होगा हाल ही में कुछ दिन पहले नियुक्त किए गए थे। गूगल के तो ऑलरेडी है ही है, लेकिन अल्फाबेट के भी बन चुके हैं, ठीक है। अब ऐसे में दोस्तों इनकी सैलरी क्या है ये तो जान लीजिए, हो सकता है इससे आपको आपकी जिंदगी में कुछ मोटिवेशन मिले। तो आप देख सकते हैं अल्फाबेट सीईओ सुंदर पिचाई की सैलरी है सत्रह आठ सौ अठारह करोड़ रुपए सालाना पैकेज है। एलन मस्क टेस्ला कंपनी के सीईओ, इनकी सैलरी है पैंतीस सौ इक्यानवे करोड़ रुपए। टिम कुक जो कि आईफोन कंपनी एप्पल के सीईओ है, उनकी सैलरी है नौ सौ सत्तावन करोड़ रुपए। और सत्या नडेला जो कि माइक्रोसॉफ्ट के हैं, उनकी सैलरी है three zero six crore रुपए ईयरली पैकेज है ना। ओके दोस्तों, तो इसी कड़ी में ये आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचार ये खत्म होते हैं। और हाँ, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों की एटीएम की फुल फॉर्म क्या होती है। एटीएम कार्ड जो होता है पैसे निकालने का, एटीएम में एटीएम की फुल फॉर्म क्या होती है। जो लोग इस सवाल का सही जवाब इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे वो रैंडमली सेलेक्ट किए जाएंगे हमारे DLS news टीम की तरफ से, और आप जीत सकते हैं एक शानदार मोबाइल का तोहफा गिफ्ट के रूप में जीतने का आपको मौका मिलेगा, जो कि गिव अवे के रूप में आप तक पहुंचा दिया जाएगा रैंडमली सेलेक्ट होने पर, है ना। ओके दोस्तों, तो इसी कड़ी में ये आज की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, Today Breaking News, आज का मौसम अपडेट के साथ ही आज के तमाम headlines news अपडेट ये फिनिश होते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। और साथ ही अगर आप DLS news पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि आप और हम आपस में जुड़े रहेंगे और रोजाना एक दूसरे के साथ काम की खबरें शेयर कर पाएंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।